नमस्कार, Inkhabar में आपका स्वागत है। एक दो दिन की राहत के बाद फिर कोरोना के केसेज बढ़ने लगे हैं। दक्षिणी राज्य केरल सबसे ज़्यादा प्रभावित है। वहाँ बीस हज़ार से नीचे आंकड़े आ गए थे, लेकिन फिर खबर आ रही है कि बीस हज़ार दो सौ चौबीस मामले आए हैं पिछले 24 घंटे में। और देश की बात करें तो छत्तीस हज़ार पाँच सौ इकहत्तर केस आए हैं नए और छत्तीस हज़ार पाँच सौ पचपन की रिकवरी हुई है। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो रिकवरी रेट है वो 97.54 पहुंच गया है, जो कि मार्च 2020 के बाद सबसे ज़्यादा है। इसी तरीके से जो एक्टिव केसेज हैं वो तीन लाख तिरसठ हज़ार छः सौ पाँच है, जो कि पिछले पाँच महीने का रिकॉर्ड है कि ये सबसे कम है। इसी बीच अच्छी खबर ये आ रही है कि एक और वैक्सीन को मंजूरी मिल गई है और ये देश की पहली तीन डोज वाली वैक्सीन होगी। फार्मा कंपनी जाइडस केडिला की ये वैक्सीन है जिसका नाम जाइकोव-डी है। Drug control general of India के एक्सपर्ट कमेटी ने इस वैक्सीन को शुक्रवार को इमरजेंसी यूज की मंजूरी दी। कंपनी ने फार्मा कंपनी से इस वैक्सीन के दो डोज के प्रभाव का अतिरिक्त डेटा भी मांगा है। जेनेरिक दवा company Cadila health care limited ने जाइकोव-डी की इमरजेंसी यूज की अनुमति एक जुलाई को मांगी थी। ये आवेदन अट्ठाईस हज़ार वॉलंटियर्स पर किए गए आखिरी स्टेज के ट्रायल के बाद किया गया है। वैक्सीन का एफिकेसी रेट 66.6% सामने आया है और ये वैक्सीन 12 से अट्ठाईस अट्ठारह आयु वर्ग के लिए भी पूरी तरह से सुरक्षित है। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए Inkhabar. Thank you.
Inkhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।